एक तरफ है महेंदर सिंग धोनी की चेंपियन टीम एंड दूसरी तरफ है हमारी बनाई हुई इस सीजन की सबसे बेश टीम जिसके स्क्रिन पे इस वक्त दिख रहा होगा मेरे हिसाब से यह आईपियल के टॉफ सिस्टन प्लेयर से आपके हिसाब से क्या है वो नीचे कोमेंट करके बताना एंड जब सिक्का उचाला महेंदर सिंग धोनी ने उनके पच में गिरिये टॉस और पैटिंग करने का फैसला भी किया कितना अच् игр टीसेजन होगा हो वो मैच के अंड में पता चल जाएगा यह लाइन अप है और यह इंपक्लेयर है जो सेकेंड इनिंग में खिलते हुए दीह सकते है यह हमारी लाइन अप है और नीचे जो पांच इंपक्लेयर दिख रहे है पर सेकंड इनिंग में तो पहली गेंद यहाँ पर मुहममस इराज के हाद में और कोई रन नहीं मिलेंगे यहाँ पहली गेंद डॉट गेंद रही है शुरवात अच्छा है यहाँ पर IPL 11 के लिए यह आखरी गेंद इस ओवर की एक रन आई दिया भी तक आखरी गेंद पर च पिछले ओवर में तो इस ओवर में थोड़े रन्स बनाना चाहेंगे बड़ मुहमस समी कभी IPL अच्छा रहा है और यह चोटी गेंद पर पॉइंट के उबर से सौट केलना चाहते थे सीधा हाथ में गई है पहली सफलता यहाँ पर एवन कॉनवे तेरा रन बन चुके और समी भाई के पिछले ओवर में सफलता मिली थी क्या इस ओवर में भी दिला पाएंगे भाई यह कहां से निगली एगिंद कैच हो सकता था यह चाहती तोड़ सोट थी यार चार रन्स मिले यह अगला गेंद अच्छा सवाट लगाया जरूर लेकिन टाइमिंग उतनी बड़ सफलता मिलते हुए यहां पर दूसरी विकेट मोहमद समी के लिए और आईपिल एलेवन के लिए भी खैर अगली गेंद अच्छा यह सोट है जिंके रहाने ड्रेसिंग रूम से सेट हो गया है चार रन्स लगाते हुए यहां पर मोहमद समी जिन्होंने दो विक्टे ले लि लिए तो होफली एक और विकेट लेने की उमीद थी लेकिन विकेट दिलाते हुए यहां विकेट टेकर रासित खान बड़ी विकेट यह अच्छा फॉम में दीक रहते हैं लेकिन वापस बेजा उनको अगली गेंद मोहिन अली आया है और मोहिन अली चाह है ग्लेन इसलिए इनको चार ओवर निकालने पड़ेंगे रासित खान पे भी अक्रमंट किया है पर मोहिन अली ने एक और छक्का इस बार रासित खान की गेंद पर पिटाई तो हो रही है रासित खान की आज और इस बार लेक साइड पे छे जड़ दिया है पहले ओफ साइड पे हमारे फिफ्ट वॉलर जिनके चार ओवर निकालने इंपोर्टेंट है इस पर ट्राई भी करेंगे विकेट भी जाएगी आ गई है विकेट इस पर सिवम दूबे की विकेट आई है ग्लैन मैक्सवेल के लिए बहुत बड़ी विकेट है अपने टीम के लिए बहुत बड़ी इस पिन को टारगेट करते हुगा रविंद्र जडेजा चार रंस मिलेंगे यहां पर गेंद को गहरे चार रेचा चार रंस दे जा नाइंटी नाइन के यहां पर सौरन पूरे होते हुए CSK के रविंदर जटेजा अगली केंद गलेन मैक्सवेल की अच्छा स्वाट है ये पीछे फिल्डर भाग रहे रोप नी पाएंगे चार रंज मिलेंगे आपर अगली गेंद अच्छा स्वाट है ये पीछे फिल्डर मौजूद है लेकिन बनके रह जाएंगे दर्सक चार ओर रंस मोहिनली के लिए मौहमस समी का ये आखरी ओवर है और इस पे चार ओर रंस भी मिलेंगे मौहिनली जैसे स्टार्ट दिलाई ना भाई अब तो 200 रं यहां से असानी से पहुच रही है ये CSK और इस सिंगल के साथ 50 पूरे होंगे सिंगल नहीं है आपर डबल भी मिल सकते है 51 पे मौहिन अली बहुच चुके और 50 रं पूरे गरते हुए अपने मौहिन अली और यहां से अगर एंड तक केल के तो भाई डेफिनेटली दो सरन तो बन रहे है यहां पे अभी तो आने बाकी है मैंधर जिंग दोनी यह अच्छा सौट है रविंद्रे जटीजा के बैट से हो छे रंस मिलेंगे चौका चौका क्या था यह फिल्डिंग क्या चल रही है भाई अगली गेंद यहां पे क्लेन मैक्सवेल क्या विकेट आएगी यह तो गेंद बाहर जाएगी छे रं देके जाएगी मोहिन अली को चलिए मोहिस सर्मा से ही विकेट की चांस कैच होगा होना चाहिए भाई कैच अरे कैच छोड़ दिये हैं यहां पे यह क्या कर रही है यह यह फिल्डर कोन है निकालो इसकी कुंडली भाई यह सुमण गिल है भाई क्या हो गया अ सारे कैच एसे कैच छोड़ दोगे है यह अच्छा सौट है र काविंदर जड़े जहा और तीदा हात में है भाई और थाला के आने का समय हो गया है अम बाती रहे डू अभी भी भी केल ले वाई स्टिम में लेकिन उनको चांस ही नहीं मिला है महेंदर सिंग धोनी भाई ये मोहिन अली को लगती न तो लेके चली जाती गेंद बाहर मोहिन अली को रासित खान के ओवर न इसलिए बचाया गे समय ठापट है, ताकि महेंदर सिंग धोनी आया और रासित खान से अटेक करवाइं जा यहाँ पर पहली गेंद तो फ़ा लासित खान की और यह कहां सब्सक्राइबायाaráई उनकोंकुल मिलेगाई सीधे बाच से महेंदर सिंग धोनी 159 के पार बहूच चुक है तीन चौक है लग चुक है तीन गेंदों पर अगली गेंद चौती गेंद और ये भी पीछे निकल जाएगी चार और रन देखे जाएगी चार गेंद चार चौक है यह तो कहना पड़ेगा भाई माही मार रहा है क्योंकि जिस तरीके से बैटिंग किये न महेंदर सिंग धोनी है दोने के लिए रोका गया है रापसित्खान की दुलाई हो गी है वही सोबर में खेर यहां पे सिराज भाई आये हैं और सिराज भाई को भी महेंदर सिंग धोनी ने अधुद अंदाज में चौका लगा है अगली गेंद मोहमद सिराज की यहां पर और ये गेंद गई है भाई दर्जगों के बीच में छे रंस के लिए इस वक्त तो सिराज का नहीं माही भाई का राज चलना इस ग्राउंड पर अगली गेंद मोहिस सर्मा और ये कहां गई है इसकी रिप्लेस्मेंट बंगवानी पड़ेगी भाई नहीं गेंद लेके आओ इसकी पिटाई बहु इसी पिछ मोहिन अली दो रंस की मांग है और दो रंस पूरे हो जाने चाहिए हो गए है दो सो पाच रंस बना दिये हैं पर सी असके ने अपने 20 ओवर में 206 रंच जीत के लिए IPL 2023 के 70 रंस यहां पर बना दिये थे मोहिन अली ने और महंदर जिंग दोनी आये और चाहिए 24 बनाया 18 गेंदों पे और भाई इस मैच में बहुत बड़ा डिफ्रेंट राल दिया उन्होंने मोहमद समी और मोहिस सर्मा को दो-दो विक्टे मिले क्लेन मैक्सवल ने भी एक विकट चटकाई बारी अब सेकंड इनिंग के आ चुके हैं देखते कि यह चेस पोसिबल होग पहले इनिंग के पहले ओवर के आगरी गेंद पर चौका लगते हुए वैसा ही शुरुआ क्या है अगली गेंद यहां पर दुसार देस पांडे वोरेंस के फोल्डर जो और इसके फोल्ड करते हैं जब बॉलर चक्के के साथ उनकी भी पारी की स्टार्ट हो चुकी यहां प पहले शक्का इस बार चौका और तुसार देस पांडे वोरेंस के फ की रेस में आगे बढ़ते हुए यहां पर सुमन गिल से पर आगे बढ़ेंग कैसे गिल ही तो मार रहें उनको पाथी राना को बुला लिया गया विकेट चटका ने के लिए और विकेट चटका भी दिया पाथी राना ने 29 रेन पर पहला विकेट यहां पर खो दिया है अच्छा केमियो था यहां पर जडेजा के सामने फैफ और फैफ को चाना पड़ा है विराट कोहली बैटिंग करने के लिए और अच्छा है यहां पर चौका लगा है उन्होंने अपनी पहली गेंद पर गेंदे हैं पर पांच वी केंदी सोबर की और एक बार फिर से वह ड्राइब किया है और चार रंस और मिल जाएंगे बैक टू बैक दो चोके यहां पर स्रविंद्रेज एडिजा टू विराट कोली अच्छी श्टार्ट रही है यह विराट कोली के लिए और आईपिल के लि आते हुए हां पर सुमन गिल अपने टीम के लिए यह तीसरा चौका है चौथा चौका कौन सा चौका है हर नीचे कॉमेंड बॉक्स में बताओ जरा राट भी क्या ढून रहे हो और विराट कोली के सामने रविंद्रे जडेजा की आज एक भी ना चल रही है पिछली चार ग जडेजा के उपर अटेक करने के मूड में ही आएं कि रविंद्रे जडेजा पर रंस बनाने उनको पर यह खराब गेंती अक्सा ही नतीजा भी मिला है यहां पर इतनी गंदी यह डालोगे तो फिर चौके के लिए जाना ही पड़ेगा विराट कोली को पड़ा उबर एक और समाब्स पूथा हुआ पाती राना आते हुए और गेंध जाती साहर लेंगे लेकिन नहीं बहुच पाएंगे चाहर एंगे मिल गए अरे क्या हुआ है आमे ये फुट बॉल खेला गया आइधिंग बज गई थी गेंद गेंद क्राउंड के अंदर में थी ये देखो ये हांस से लगी पीछे गई ठीक है यहां तक तो सही है गेंद यहां रुख गई है मेरे को लग रहा है यहां बॉल रुख गई थी भाई पाथिरहना ब्रो क्या कर रहningar हो ये ये क्या था अभी तक रूखी हुई ये बाहर जाके अरे पैर से मारती है उसने और वांटरी टच हो गई भाई चार रंस मिल गए ये क्या था भाई किसकी साइड से कहलो भाई बता दो मोही नली आ चुके यहाँ पर ओ भाई ये बहुत खराब डिस्मिसल था यार सुप डिस्मिसल ये सिंगल निकालना चाहते थे सुबन गिल लेकिस जीदा मोही नली के हाथ में मार बैटे और गलती नहीं कि यहाँ पर मोही नली आश करने वाले भी नहीं है अब बता बाई अपने तरकस से नहीं नहीं तीर निकाले और चौका भी मिल गया इस सौट पर ये कुछ अदवुत सौट था और अदवुत चौका भी मिला है और ये मोही नली का दूसरा ओवर है और ओवर कवर्स छे रंस के लिए हाँ पर सुर्य कुमार यादो के बैट से इसी के साथ सो रन भी पूरे उपता सोबर दो गेंदे ग्यारा ओवर दो गेंदे हो चुगी है अब एक और नजाकत वरा स्वाट पर चार और रंस मिलते अच्छा ओड़ता इस्टेप आउड करके छक्का लगाया यहाँ पर दिपक चहर को आपस गुलाया गया है कोई फरक नहीं पड़ रहा है यहाँ पर सुर्य कुमार यादो को किंद बाद चेंज हो रहे है लेकिन नतीजा वही रह रहा है यह चौका मिलेगा बिल्कुल मिले यहाँ पर सुर्य कुमार यादो के द्वारा इसफुप हर एक किल लिया सुपला सोड बची हुई है इस गेंद कि अन्दर सुपला सोड लगा सकते हैं यह सूपला सोड ही लगा दिया इसपिनर को भाई छे रंस मिलेंगे फाइनल लेक के ऊपर से क्या बैटिंग चल रही है यह सुर्य कुमार यादो की अलगी लेवल पर रहा केलना है आज अब अगली गेंद स्टेप आउट करके मारना चाहते थे फिल्डर है लेकिन उनके उपर से चार रंस के लिए और इस चौके के साथ पचास भी पूरा हुआ सुर्य कुमार यादो का मात्र 22 गेंदो पर बैटिंग रही है सुर्य कुमार यादो की स्टेप आउट करके पीछे फिल्डर थे उनके उपर से सैथ कैच हो सकता था वो यह हाथ में चली गई है और अच्छा कैच भी पकड़ा है कुछ ऐसे ही कैच की जरुवत थी यहाँ पर अगर सुर्य कुमार यादो की इस मैच से दूर रहना था इस मैच में आउड करना था तो ऐसे ही कैच चाहिए थे और वो कैच पकड़ लिया है यहाँ पर पाथी राना या इस पाथी राना ने पकड़ा है ग्लैन मैक्सवैल आए और गेंद गई है बाहर तीपक चहर और यह नोबल भी हो गई है भाई नोबल है और अगली फ्री हिट आने वाली है ग्लैन मैक्सवैल एक बार फिर से इस बार भी गई गी बाहर वन बाउन्स चार रंस भाई यह गेंद जाके फिल्डर को लगी थे यार फिल्डर ने रोका फिर भी नहीं है एक और अच्छा स्वाड़ है ग्लैन मैक्स्वेल के लिए पीछे फिल्डर है इस बार भी दर्सक बनके रहे हैं इस बार भी मैक्स्वेल की अर्टेकिंग पारी आप है तो वही चन्नाई को दूर भेज रही है इसमें ऐसे एक और विराट कोली की 34 गिंदों पर एक ऐसी पारी के लिए रहने जो दूसरे चोड़ से अपने टीम को चला रहा है यह चोटी गेंदी और बढ़ा स्वाड है विराट कोली एक और छेरंज मिले यहां पर विराट को अपने टीम को जीत के तरफ पहुचाते हुए और आगे कोट में ताकत नजाकत चौका भरा है बिलकुल भरा है चाहर और रॉरंस ग्लेन मैक्सवेल के लिए तो आसी भी ना हो गया एक तरफ ग्लेन मैक्सवेल दूसरे तरफ विराट कोली आज फैफ चले नहीं के और जी चल रहे हैं और ऐसे चलेंगे तो फिर मैच बहुत जल्द खतम हो जाएगा क्लैन मैक्सवेल फस गए भाई लगी निचर साइथ मैच जल्दी खतम हो जाएगा बोल दिया मैक्सवेल ने बोला नहीं नहीं इतनी जल्दी खतम नहीं होने दिंगे तोड़ा सा इंट्रेस्ट और बनेगा अब आकरी ओबर में चाहिए पांच रन आउट मैं आपड नहीं कर पाऊंगा यहां पे को डोड़ गेंद भाई क्या चल रही है सिंगल लेलो कम से कम यह हवा में है और आउट नहीं यार नहीं हुए आउट बचके यहां पर वैसे मेरे को उतना इंट्रेस्ट नहीं था इस विकेंड में चली भी चाती विराट भा चाहिए था चाहिए था चाहिए था चे गेंदो पर यह वाइड गेंद बैक कैसे वाइड नहीं है यह जाओ गरम फ्र IC alr हो रही है अगर हो तो हम मैच आ रहेंगे और अगर सिंगल मिल गया तो मैच रोगी दोरन इसलिए भाग रहा भाई मेहंदर जिंग नहीं कर क्या रहते हैं ओई मेहंदर सिंग दोनी ने ये क्या किया इस गेम के अंदर वही पाई मेहंदर से दोनी तरव यहां चुक जित गए यारू क्या था लासरी प्रथिए जया चुक us.